हुए और आसमान छूते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि ये साल मंगल का साल है और मंगल का सीधा संबंध मिट्टी से होता है। रात भर कलश को पानी में भिगोकर रखेंगे तो कलश आपका बहुत ज्यादा पानी नहीं सोखेगा। कई लोगों के घर में सोने, तांबे और चांदी के कलश स्थापित किए जाते हैं, तो कई लोगों के घर में मिट्टी का। लेकिन आप जो भी कहिए, माँ को सबसे ज्यादा प्रिय मिट्टी का कलश ही है। आपको ये याद रखनी चाहिए कि जौ भी आपको रात को ही भिगो लेने चाहिए। कई लोग जौ और गेहूं मिलाकर जो है एक मुट्ठी जौ एक मुट्ठी गेहूं लेकर उसे जो है वो बोते हैं, तो कई लोग केवल जौ बोते हैं। लेकिन आप गेहूं और जौ जो मर्जी भिगोएं उसे एक रात पहले भिगो लें तो अच्छा है। हल्दी की गांठ, कमलगट्टे के बीज, लौंग, सुपारी, पतासे, माता को कौड़ियां, गोमती चक्र, धूप, अगरबत्ती, दीप, पान के पत्ते, पीली सरसों, चावल, गुलाल, लाल रंग का कपड़ा, इत्र गणेश जी के लिए जेन्यू और कलश और मिट्टी का बर्तन, जौ, सिंदूर, ये सब नवरात्रों का वो सामग्री है जो आपको पहले नवरात्रे चाहिए होती है। पंचामृत से माँ का पहले स्नान कराएं, जिसमें घी, दूध, शहद, चीनी जरूर हो। और उसके बाद गणेश जी को स्थान, गणेश जी माता रानी को स्नान कराएं। आपके पास अगर मूर्तियां नहीं है तो सुपारी को स्नान कराइए। आम के पत्ते, अशोक के पत्तों से अपने घर के आगे बंदरबार जरूर लगाएं। हाथ में जल, चावल, पुष्प लेकर आप ये पानी लेकर ये कल्पना करें कि आप एक व्रत रखेंगे, पहला आखिरी रखेंगे, पहले के दो रखेंगे, आखिरी के दो रखेंगे। आप नौ दिन माँ की आरती करेंगे, आप अपने घर में अखंड जोत जलाएंगे। जो जो कल्पना आपने करनी है वो सब कल्पनाएं कर लें। जौ भिगाते वक्त एक बात का हमेशा ध्यान रखें कि कलश जो होता है ना, मैं अभी आपको कर कर दिखाऊंगी कि अखंड जोत क्या होती है, जौ क्या होते हैं। जो भी आप जौ बीज रहे हैं वो बीजते वक्त आपको कोई रोका टोकी ना करे और आपके बाल हमेशा बंधे हुए हों तो बहुत अच्छा रहता है। माँ का ध्यान करते हुए, किसानों का ध्यान करते हुए अगर आप जौ को भिगोते हैं तो आप यकीन मानिए आपको इससे बहुत शत प्रतिशत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। आप जब भी जौ में पानी दें उसमें थोड़ा सा गंगा जल जरूर मिलाएं। कलश स्थापित करते हुए भगवान विष्णु को याद जरूर करें। उसके ऊपर आप एक कलावा जरूर बांधें, स्वास्तिक जरूर लगाएं, त्रिशूल का चिन्ह जरूर बनाएं। इससे जो भगवान विष्णु बेहद खुश होते हैं। जब आप कलश स्थापना अपने घर में करें, जौ बीजे तो शंख जरूर बजाएं। धन प्राप्ति के लिए अगर कलश में आप पांच चीजें डालें तो आपका जीवन बहुत बढ़िया हो जाएगा। और ओम हिम क्लीं चामुंडा विच्चा का जाप जरूर करें। देखिए ये होती है मिट्टी की बर्तन इस तरह का। अब ये मिट्टी का सादा बर्तन जब आप माता रानी के लिए बीजते हैं तो वो अच्छा नहीं लगता। इसको एक दिन पहले लाकर पानी में भिगो लीजिए, फिर इसको रेड कलर का पेंट कर लीजिए, इसके चारों तरफ गोटा पट्टी लगा लीजिए। जब आप इसमें जौ भिगोएं तो सबसे पहले नीचे स्वास्तिक बना लीजिए, फिर आप इसमें थोड़ी रेत डालिए, थोड़ी मिट्टी डालिए और इसके बाद रात में भीगे हुए जौ जो हैं वो जौ मिलाइए। जब आप वो जौ मिला दें, फिर थोड़ी रेत, थोड़ी मिट्टी, फिर उसके ऊपर आप थोड़े से जौ मिलाइए। और जब इसे एक जगह पर यहाँ रख दें तो नौ दिन दाएं बाएं दाएं बाएं से नहीं हिलाना। इसे इसमें साक्षात माता रानी आपके घर में प्रकट होती है। मैं एक यूट्यूबर है, उनका नाम नहीं लूंगी, वो बार बार उठाकर दिखाती हैं, देखो मेरे जौ कितने अच्छे हुए, देखो मेरे जौ कितने अच्छे हुए। ये मजाक नहीं चल रहा है। माता रानी को एक जगह पे स्थापना देकर उनसे बात करके उनको मैनिफेस्ट किया जाता है और भवानी दुर्गा की खेतरी को या दीपक को या कलश को बार बार हिलाया हिंदू सभ्यता संस्कृति के हिसाब से नहीं जाया जाता। आप हर वक्त अपनी जौ, अपने दर्शन आखिरी दिन तो किसी को करवा सकते हैं या अपनी यूट्यूब पर बता सकते हैं कि भगवान ने मुझे खेतरी में दर्शन कर दिए हैं, लेकिन ये देखो, ये देखो, इससे बात करो, ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। तो हिंदू सभ्यता संस्कृति को मजाक बिल्कुल ना बनाएं। माँ की अखंड ज्योत का दीपक कुछ अक्सर ऐसा होता है और उसमें जो भी बत्ती आप लगाएं वो हमेशा रेड कलर की लगाएं तो वो बहुत उत्तम होता है। आप जो भी कलश स्थापना करें उसके अंदर आपको सबसे पहले पानी डालना है और कुछ चीज़ें डालनी है। उस वो कलश मिट्टी का हो मेरे हिसाब से तो सबसे बेहतर होता है। कलश में सुपारी डालें, काली कौड़ी डालें, पीली कौड़ी डालें, चांदी का चकोर या चांदी का टुकड़ा डालें, लौंग डालें, इलायची डालें, गोमती चक्र डालें, थोड़ा सा गंगा जल मिलाएं। और कभी भी मैंने मंदिरों में भी देखा है, कलश स्थापना करके, जौ स्थापना करके कलश को ऐसे बीच में रख दिया जाता है। बहुत ज्यादा लोग ऐसे करते हैं, इससे ना माँ पूरी तरह से आ नहीं पाती हैं। ये कलश जो है भगवान विष्णु का रूप है और ये देवी का रूप है, तो मैं तो कभी ऐसे नहीं करती। मैं हमेशा जौ अलग बीजती हूँ और कलश अलग बीजती हूँ। मुझे ऐसे इसके ऊपर रखकर बीजना वो मुझे पसंद नहीं है। मुझे ऐसा लगता है कि खेतरी पूरी तरह से खुलकर आपके सामने नहीं आ पाती। बाकी आप जैसे बीजते हैं, शुरू से बीज रहे हैं उसी तरह से बीजें। बस आपकी सासू माँ, बड़े बुजुर्गों ने जो आपको बताया उसे फॉलो करें। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय माता दी।